अध्यात्मिक कहानिया नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने पसंदिता यूट्यूब चैनल अध्यात्मिक कहानियों में दोस्तों अभी तक आपने सुना कि किस तरीके से हनमान जी का राक्षसों से युद होता है जी हाँ वो वाटिकां जाकर किस तरीके से राक्षसों को चुनौती देते हैं और रावर को बताने की कोशिश करते हैं कि वो रामभक्त हनमान है चलिए दोस्तों आगे की कहानी शुरू करते हैं जिसका शीशक है मिगनाथ हनमान युद दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले मैं आप सभी से जाना चाती हूँ क्या आप मेरे चैनल पर नए हैं अगर हाँ तो मैं कृपा करके आप से प्राथना करती हूँ कि आप मेरे चैनल अध्यात्मिक कहानी को तुरन से सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि ऐसी लिधार में कहाने हम अपने चैनल द्वारा आप तक साजा करते रहते हैं चलिए दोस्तों कहानी शिरू करते हैं जम्बु वाली के वद का समचार पाकर निशाच राज रामर को बहुत करोध आया उसने साथ मंत्री पुत्रों को और पाँच बड़ी बड़ी नायकों को बुलाकर आग्या दी कि उस दोस्त वानर को जीवत या म्रत मेरे समों को पस्तित किया जाए राक्षस राज की आग्या पाते ही सादो मंत्री पोत्र और पाँच नायक नाना प्रकार के शास्त्र अस्त्रोक से सुजजित असंक राक्षत सुभटों की एक विशाल सेना लेकर अशुक वाटिका की ओचल पड़े इस शात्रो सेना को आते देख पवन पोत्र हनुमान के किट-किटा कर बड़ी भयंकर गरजना की इस घंगोर गरजन को सुनते ही अनीक सैनिक तो भैसे ही मोचित हो गए और प्रिथवी पर गिर पड़े अनीक के कानों के परदे फट गए कुछ ने हनुमान का भयंकर रूप और मृत राक्षयसों वीरोप से पड़ी भूमी को देखा तो उनका साहस तूर गया और वो मिदान से बाग खड़े हुए आपनी सेना को इस पैलान करते देख मंत्री पुत्रों ने हनुमान पर वाणों की वचार आरंब कर दी बाढों के आगात से बचने के लिए हनुमान आकाश में उरने लगे और शत्रों को भ्रमित करने लगे आकाश में उरते उरते वानर वीर पर राक्षय सेनानायक ठीक से लक्ष नहीं साथ पा रही थे इसके पक्षाद वे भयंकर गजना करते हुए राक्षिस दल पर व्रज की भादी तूट पड़े कुछ को उन्होंने व्रक्षों से मार मार कर धराशाई कर दिया और कुछ को लाद भूसों तीक्षन नखों और दातों से चट विचट कर डाला इस प्रकार उन्होंने जब साथ मंत्री पुत्रों को यम्लोग पहुँचा दिया तो विरुपाक्ष, युपाक्ष, दुर्धर्ष्ट, संघर्ष और भाश्वकर नामक पांचों नायब तीश वाणों से हनुमान पर आक्रमन करने लगे जब दुर्धर्ष ने एक साथ पांच विश्यले वाण छोड़कर उनके मस्तक को खायल कर दिया तो वे भयंकर गर्जना करते हुए अकाश में उड़ गये दुर्धर्ष की उनका अनुसरन करता हुआ अकाश में उड़ गया और वहीं से उन पर वाणों की वशाकर लगा यह देखकर दात किटकटाते हुए पवन पुद्र दुर्षत के उपर कूद बड़े इस अप्रत्याशित अगहात को ना सह पाने के कारण वे तीव वेग से पृत्वी पर गिरा उसका सिर्फ अट गया और वे वहीं पर मुल गया दुर्गश को इस प्रिकार मार कर हनुमान ने एक साखू का वरक्ष उखाड कर ऐसी बयंकर मार काट मचाई की विचारों नायक भी अपनी सेनाओं सहे धराशाई हो गए कुछ राक्षस अपने प्राण बचा कर बेतहाशा दोरते हुए रावण की दरवार में पहुँच गए और वहाँ जाकर उसे सब योद्धाओं के मारे जाने का समाचार दिया जब रावण ने एक अकेले वानर के द्वारा इतने प्राक्रमी नायकों तथा विशाल सेना के विनाश का समाचार सुना तो उसे बड़ा अश्यर हुआ और क्रोध भी आया उसने अपने वीर पुत अक्षे कुमार को एक विशाल सेना के साथ अश्यर कुवाटिका में बेच दिया अक्षे कुमार ने हनुमान को दूर से ही देखते ही उस पर आक्रमन बोल दिया अफसर पाकर जब अंजनी पूत्र ने उसके समस्त अश्यर सस्त्रों को छीन कर तोड़ डाला तो अक्षे कुमार उससे मल यूद करने के लिए बिढ़ गया परन्तुवे हनुमान से पार ना पास सका हनुमान ने उसे पृत्वी पर से इस प्रकार उठा लिया जिस प्रकार गरुण्श सर्प को उठा लेता है फिर फिर दोनों हाथों से बल लगा कर मसर डाला जिससे उसकी हड़ियां पस्तियां तूट गई और वे चितकार करता हुआ यम लोग चला गया ज़ब रामर्ण ने अपने प्यारे पुथ अक्षेकुमार की मृत्यू का समाचार सुना तो उसे बहुत दुकि उठा हूआ उसके क्रोद का अंत ना रहा उसने अत्यंत कूपित होकर अपने परापराक्रमिपूर्थ मेगनात को बुला कर कहा ही मेखनात तुमने घो तपस्या करके ब्रह्मा जी से जो वर्दान लिया है और जो अर्ष्ट प्राप्त किये हैं उसके प्रियोग का समय आ गया है जाकर उस वानर को मृत्यू दंड दो जिसने तुम्हारे वीर भाई और बहुत से राक्षस योद्धाओं का वद कर दिया है पिताकी आग्या पाकर परम प्राक्रमी मेखनात भहंकर गजना करता हुआ हनुमान से युदकरने के लिए चला गया जब तोरण द्वार पर बैठे हुए हनुमान ने रत पर सवार होकर मेगनाद को अपनी वराते हुए देखा तो उन्होंने भहंकर गर्जना से उसका स्वागत किया इसे चिड़कर मेगनाद में स्वन पंक युक तथा व्रज से श्रद्रश वेल वाले वाणों की उस पर वशा कर दी इस बाड़ वशा से बचने के लिए हनुमान पुनहा का आश में उड़ गए और पैतरे बदल बदल कर उनके लक्ष को व्यर्थ करने में लग गए जब मेगनाद के सारे उम्होग अस लक्ष ब्रस्ट हो गए व्यानिकी व्रत हो गए वे जानने लगे कि इस भारी चिंता में वे पड़ गया फिर कुछ सोच कर उसने विपच्छी को बांधने वाला ब्रहनास चोड़ा और उसने हमान को बांध लिया फिर उन्हें गहसीट ता हुआ रावर के दर्श ब्रस्ट बांधने लगे